इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि किस तरीके से आप Facebook ads की टेस्टिंग करोगे आपके प्रोडक्ट के लिए। अब आपका प्रोडक्ट ई-कॉमर्स से है, आप डिजिटल प्रोडक्ट सेल करते हो, you are freelancer, आप क्लाइंट सर्च करना चाह रहे हो, या जिस तरीके का भी प्रोडक्ट है, अगर आप Facebook ads का इस्तेमाल करते हो to get sales, to get leads, तो आप इस स्ट्रैटेजी का इस्तेमाल कर सकते हो to run your better ads, ठीक है। और क्या पूरा प्रोसेस है वो अभी मैं लैपटॉप स्क्रीन पे चलूंगा और वहां पर आपको पूरी चीज़ें दिखाऊंगा कि किस तरीके से ये चीज़ें चलती हैं। Now before we move on to the laptop screen, एक अनाउंसमेंट है। हम Facebook ads की वर्कशॉप कर रहे हैं इसी वीक, फ्री में है अभी, ये आगे पेड हो गई होगी तो पता नहीं। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, आप चाहो Facebook ads की वर्कशॉप ज्वाइन करना तो आप उस वर्कशॉप को ज्वाइन कर सकते हो। You can learn current में क्या चीज़ें वर्क कर रही हैं, because सी अभी वो समय जा चुका है कि आप Facebook ads जाओ, क्रिएट कर दो कैंपेन और सेल्स आने लग जाएंगी। ये सब चीज़ें पहले चलती थी क्योंकि पहले जो एडवर्टाइजर्स थे वो कम थे, ठीक है। अब क्या है, बहुत सारे एडवर्टाइजर हो गए हैं जिसकी वजह से ये चीज़ें अभी उतना वर्क नहीं करती। तो अभी के लिए क्या वर्क कर रहा है वो हम जानेंगे इस वर्कशॉप में, जो कि आप ज्वाइन कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है। बाकी चलते हैं लैपटॉप स्क्रीन पर, वहां पर मैं आपको पूरी स्ट्रैटेजी सिखाता हूँ।
तो बेसिकली यहाँ पर जो आपकी testing strategy रहने वाली है जो आप शुरू करोगे, अब ये बजट के ऊपर भी डिपेंड करती है testing strategy, बट यहाँ पर हम मान चलते हैं कि आपका बजट आप minimum eight hundred thousand rupees per day तो स्पेंड कर ही सकते हो, ठीक है। उससे ज़्यादा कर सकते हो तो इसी को आप मल्टीपल कर सकते हो, या फिर हाई बजट के लिए अलग स्ट्रैटेजी रहती है जो आप इस्तेमाल किया कर सकते हैं। बट let suppose हम एट हंड्रेड पर डे शुरू करते हैं, तो आप सेल्स कैंपेन अगर क्रिएट कर रहे हो, सेल्स लीड जो भी कर रहे हो, आप अपने हिसाब से कर सकते हो। एडवांटेज प्लस इनिशियल लेवल पे क्रिएट करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि एडवांटेज प्लस के लिए आपके पास थोड़ा बहुत डेटा होना चाहिए तो जाकर के ये चीज़ अच्छा काम करती है, मैंने जो अभी तक देखा गया है, ठीक है। बट अभी के लिए हम मैनुअल सेल्स कैंपेन पे ही जाएंगे एंड मैनुअल सेल्स कैंपेन आप क्रिएट करोगे। इस लेवल पे आपको कुछ नहीं करना है। इनिशियल लेवल पे जैसे लोगों का क्वेश्चन होता है कि हम एबीओ इस्तेमाल करें, सीबीओ इस्तेमाल करें, तो अभी मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि शुरुआत में आप एबीओ का इस्तेमाल करिए, क्योंकि जब आप शुरुआत में सीबीओ इस्तेमाल करते हो तो फेसबुक क्या है, फेसबुक अपने हिसाब से बजट को डिवाइड करता है और चांसेस है कि कुछ एड सेट पे वो बजट स्पेंड ही नहीं करता। तो अगर वो बजट स्पेंड नहीं करेगा तो आपको पता नहीं चल पाएगा कि क्या यार एक्चुअल में वो वर्थ it था या नहीं था, ठीक है। चांसेस है कि शायद वो रिजल्ट आपको दे सकता था, बट क्योंकि फेसबुक ने आपको दिखाया कि भाई वहां पे स्पेंडिंग नहीं हो रही है तो आपने वहां पे ऐड नहीं चलाया, ठीक है। सो, इसलिए कोशिश करिए कि एबीओ से स्टार्ट करेंगे। तो फॉर एग्जांपल हमने इसका नाम दे दिया टेस्ट एबीओ वन, ठीक है, and then we move to the next step. अब देखो क्या है, सिंपल सा प्रोसेस यहाँ पर यह है कि अगर आप अपने प्रोडक्ट को टेस्ट करना चाहते हो तो इसके लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज आती है that is आपका एड क्रिएटिव, ठीक है, कि क्रिएटिव कितना अच्छा है। अगर आपने क्रिएटिव पर फोकस नहीं किया है तो आप किसी भी तरीके का एड बना लो, ठीक है, A B O, C B O, you know advantage plus, Mark Zuckerberg आके भी तुम्हारा एड बना देगा तो भी तुम्हें रिजल्ट नहीं मिलेगा, ठीक है, अगर आपने क्रिएटिव पे फोकस नहीं कर रखा है, ठीक है। सो मेक श्योर कि आपके पास अच्छे क्रिएटिव्स हो, प्लस आप किस तरीके से अपने एड को, बजट को ऑप्टिमाइज कर रहे हो एंड आपका बैकएंड किस तरीके से ऑप्टिमाइज्ड है, क्योंकि एड अकेले नहीं चलता है, ठीक है। सो now ad set का हम नाम देंगे, let suppose हम इसको आपका पहला एड बनेगा वो हम ओपन एड ही बनाएंगे, ठीक है। आप ओपन बना रहे हैं, आप चाहो तो टारगेटिंग कर सकते हो, बट ओपन ही रखे हो उसको। एंड then आपका जो भी पिक्सल है आप वो पिक्सल यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो। Then आपका जो भी you know इवेंट है वो आप सेलेक्ट कर सकते हो। अगर आपके पिक्सल पे परचेज नहीं आई हुई होगी तो यहाँ पर आपको एक एरर आ रहा होगा। बेसिकली उस एरर के साथ भी आप कैंपेन को पब्लिश कर सकते हो। वो बेसिकली इसलिए होता है कि इस पिक्सल में कभी तक कोई भी परचेज नहीं है तो ये ऐसा आ रहा है। बाकी जो इधर की चीजें हैं, ऑडियंस डेफिनेशन, ये सब ये सब चीजें आपको बहुत ज्यादा ध्यान देने की जरूरत नहीं है कि एस्टिमेटेड ऑडियंस क्या हो रही है ये वो, अभी के टाइम पे ये सब कोई मतलब नहीं है, ठीक है। सिंपली हम आठ सौ का बजट रखेंगे। कोशिश करिए किसी भी एड सेट को किसी भी एड सेट को आप आठ सौ से कम का बजट ना दें। अगर आप दो सौ, तीन सौ, चार सौ रुपए वाले कैंपेन रन कर रहे हैं तो भाई उसको मत करो, ठीक है। उससे तुम्हें कोई फायदा नहीं होने वाला। तुम तीन सौ का कैंपेन दस दिन चलाओगे तब जाकर के वो तीन हजार स्पेंड करेगा और तुम्हें दस दिन बाद एक प्रॉपर डेटा देखने को मिलेगा और तुम उसमें बहुत ज्यादा चेंजेस नहीं कर सकते। तो मेक श्योर कि आप आठ सौ का एड तो कम से कम बनाओ ही बनाओ। प्लस अब हम इसको बनाएंगे नाइन से, ठीक है, बारह बजे चालू हो जाएगा ये। एंड डेट डालने की जरूरत नहीं है, बजट शेड्यूलिंग करने की जरूरत नहीं है आपको। बजट शेड्यूलिंग बेसिकली अभी आपका एक नया, आप कह सकते हो एक नया फीचर आया है फेसबुक का, जहां पर आप बजट को शेड्यूल कर सकते हो कि किस वक्त पे आप चाहते हो कि आपका बजट बढ़ जाए, ठीक है। अभी हमने इसको इतना टेस्ट नहीं किया है, बट हाँ जैसे फॉर एग्जांपल आप चाहते हो कि भाई दस तारीख को शाम को तीन बजे से लेकर के you know दस ही तारीख को सॉरी बाईस बजे तक जो बजट है उसको let suppose पाँच सौ रुपये से बढ़ा देना। तो इसका मतलब ये होता है कि भाई जब आपके ऐड चल रहे होंगे दस तारीख को, तो तीन बजे से बाईस बजे तक आपका जो बजट है वो तेरह सौ पर डे हो जाएगा, क्योंकि इस समय के बीच में पाँच सौ रुपये एक्स्ट्रा स्पेंड होंगे, ऐसा फेसबुक कहता है। बट हम ये नहीं करने वाले, ठीक है, हम इसी पे चलाएंगे आठ सौ पर डे पे, that's it. और ये इंडिया हो गया, यहाँ पे ऑडियंस होगी, ऑडियंस हमारी इंडियन, let suppose हमारा प्रोडक्ट क्या है, हमारा प्रोडक्ट सबके लिए, तो हम सबको रन करेंगे। एज ग्रुप में हम एटीन टू सिक्सटी फाइव की जगह जो हमारा एज ग्रुप चाहिए वो फोर्टी फाइव तक है, एटीन टू फोर्टी फाइव हमने यहाँ पे एड रन कर दिया एंड that's it. Placement हमेशा एडवांटेज प्लस रखिए इनिशियल लेवल पे, क्योंकि आप अभी टेस्ट करने वाले हो, आपको मालूम नहीं कौन कहाँ क्या परफॉर्म करेगा, तो जरूरी नहीं कि आप इसको मैनुअल कर लें। आप यहाँ पे इसको मैनुअल करके कहें कि भैया हम तो खाली इंस्टाग्राम पे चलाएंगे, यहाँ नहीं चलाएंगे, वहाँ नहीं चलाएंगे, तो ये सब करने की जरूरत नहीं है। Simply you have to go for advantage plus. Advantage plus में फेसबुक अपने हिसाब से चीजें देख लेगा और फेसबुक हमसे बेटर ही देखता है, तो एडवांटेज प्लस पे करके आप नेक्स्ट चले आएंगे। अब बात आती है ऐड की, ठीक है। ऐड जो है आपका, ऐड आप सेलेक्ट कर लेंगे। ऐड सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर let suppose हमने डाल दिया ऐड वन। अब आठ सौ का बजट है तो यहाँ पर हम दो ऐड बना सकते हैं। सिंपली आप अपनी वीडियोस वगैरह जो भी आप यहाँ पर डाल सकते हो, ठीक है। वीडियो ऐड से शुरू करेंगे बेटर रहेगा, क्रिएटिव अच्छा रहेगा तो बेटर रहेगा। अगर वीडियो नहीं है तो कैरोसेल वगैरह से भी आप स्टार्ट कर सकते हैं। प्राइमरी टेक्स्ट डालेंगे तो जैसे दो प्राइमरी टेक्स्ट आप डाल दीजिए तो ऑप्टिमाइज रहता है, ठीक है। आ, दो से तीन प्राइमरी टेक्स्ट। आप प्राइमरी टेक्स्ट पे फोकस करिए कि आपका ऑफर अपफ्रंट मेंशन हो, जो भी आपका ऑफर दे रहे हो आप, ई कॉमर्स से हो, डिजिटल प्रोडक्ट है आपका, फ्रीलांसर हो, whatever you are doing, make sure कि your offer is mentioned in the first few lines of your primary text. Then moving to the headline. अब जो हेडलाइन का पार्ट है, headline needs to be catchy. बहुत बार क्या होता है, बहुत बार लोग क्या बस प्रोडक्ट का नाम लिख देते हैं। Let suppose you are selling मान लेते हैं कि आप एक वॉच सेल कर रहे हो, तो आपने बस वो लिख दिया डी एक्स वाई वॉच, तो भाई नाम से क्या करना है मेरे को, या कस्टमर नाम से क्या करेगा। यहाँ पर हेडलाइन में समथिंग कैची होना चाहिए जो लोगों का अटेंशन ग्रैब करे, जो ऑफर हो सकता है या कुछ भी डिस्काउंट है, या फिर you know buy one get one free या एनी काइंड ऑफ थिंग। जो हेडलाइन जो होगी, हेडलाइन कुछ इस तरह की होनी चाहिए, समझ रहे हो आप। हेडलाइन में नाम नहीं लिखना है कि भाई नाम लिख दिया प्रोडक्ट का, वो सब चीजें नहीं। हेडलाइन is for कि भाई सामने दिख रही है लोगों को, तो लोग कहेंगे अरे ये क्या है, या फिर कुछ कंट्रोवर्शियल लिखा है हेडलाइन में तो लगेगा अरे ये क्या बात है यार, तो ताकि ऐड पे क्लिक आए, क्लिक होना चाहिए, ठीक है। जितना ज्यादा अच्छा, जितना ज्यादा क्लिक होगा आपके ऐड पर उतना कम आपका सी पी सी रहेगा और उतना बेटर आप परफॉर्म करेंगे। Then description में आप कुछ डालो ना डालो बात बराबर है, डाल दोगे तो अच्छा ही है, बहुत बड़ा डिस्क्रिप्शन नहीं लिखना है, बट छोटा बहुत डिस्क्रिप्शन जो फेसबुक को भी समझ में आ जाए और आपके लोगों को भी। Then call to action आपका शॉप ना होगा क्योंकि हम सेल्स एड रन कर रहे हैं, ठीक है। So let's suppose shop now, या फिर अगर आप लैंडिंग पेज रन कर रहे हो तो लर्न मोर, कहाँ चलेगा भाई, शॉप now, ठीक है। Then यहाँ पे आप लिंक देंगे। Then इस ऐड को हम एक बार और डुप्लीकेट करेंगे। हमारा आठ सौ का बजट है तो कम से कम एक आठ सौ के बजट में हम दो ऐड जरूर रखेंगे, ठीक है। ऐड टू now, अब let's suppose हम ये दो ऐड को पब्लिश कर देते हैं। ये ऐड आज चलता है, आज चलने के बाद ये हमें रोआस दे रहा है मान लेते हैं तीन से चार का, तो हम इसे नेक्स्ट डे भी चलने देंगे एंड नेक्स्ट डे देखेंगे किस तरीके का रोआस आ रहा है। और अगर दो से तीन दिन ये लगातार हमें परचेज दे रहा है और रोआस थोड़ा सा हमें दिख रहा है कम है, तो फिर हम देखेंगे कि भाई किस तरीके से रोआस को इंक्रीज किया जा सकता है, एंड then फिर वो एक अलग टॉपिक है कैसे रोआस बढ़ेगा, ठीक है। सेकंड चीज, अगर ये आपको कल सेल नहीं देता है बट आपको लग रहा है कि भाई इसमें अबेंडेंट का चेकआउट, ऐड टू कार्ट वगैरह सब आ रखे हैं, तो आप एक दिन का समय और इसे दे सकते हो। लेकिन अगर कल भी आधे दिन चलने के बाद सेल आपको बिल्कुल नहीं प्रोवाइड कर रहा, या फिर इसकी इनिशियल लेवल पे सी पी सी बहुत हाई चली गई है, सी टी आर बहुत हाई है, बहुत लो है, तो इसको बंद कर दो। क्योंकि अगर सी पी सी बहुत हाई है, चौदह पंद्रह बीस रुपए के ऊपर सी पी सी निकल रही है, तो वो ऑब्वियस बात है सेल नहीं देने वाला, ठीक है। फिर आप नया एडसेट बना सकते हो और नया से टेस्टिंग करोगे। देखो कैंपेन क्रिएट करना, ये जो testing strategy मैंने आपको बताई है, ठीक है, ये कैंपेन क्रिएट करना, इस तरीके के ऐड बनाना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, ठीक है, सब बना सकते हैं। इससे आप दस ऐड बना दो, पचास बना दो, कोई फर्क नहीं पड़ता। मेन होता है किस तरह से डेटा रीड करते हो। अब डेटा रीडिंग के ऊपर आ, कुछ वीडियोस है मेरी, वो देख सकते हो। नहीं तो अभी एक हम वर्कशॉप कर रहे हैं facebook ads के ऊपर, if you want to join you can join the workshop, description में लिंक दिया होगा, आप वहां से facebook ads की वर्कशॉप को ज्वाइन कर सकते हो, which is for free. अभी के लिए फ्री है, बाद में पेड होगी तो पता नहीं, अभी तो फ्री चल रही है। तो if you can you can join the workshop, वहाँ पर हम कुछ और चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं कि कैसे आप अपना रोआस इंक्रीज करोगे, कैसे सेल्स बढ़ाओगे, आ, किस तरीके से चीज़ें एक्चुअल में वर्क करती हैं। अभी के टाइम पे अभी वो समय नहीं है कि बस तुम कैंपेन बनाओ फिर बंद करो, नया बनाओ फिर बंद करो, इस तरह की चीज़ें नहीं चलती। सो मेक श्योर कि तुम इस चीज़ों पे ध्यान दो। बाकी वर्कशॉप तो है ही, ज्वाइन कर सकते हो। कुछ और डाउट आ रहा है तो आप डाउट भी पूछ सकते हो, कमेंट सेक्शन में डाल दो आपका जो भी डाउट है, and then we'll take it from there. बाकी जो भी डाउट है वो तो हम बता ही देंगे। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।